यह 7th class exercise 3.2 and question number 4. Question number 4 is find the mode and median of the data. यह data है आपके इसको आपने arrange करना है ascending और descending order में उसके बाद आपने इसमें mode और median find out करना है. चलिए देखते हैं इसमें सबसे छोटा number है अगर हम इसको ascending order में arrange करते हैं तो सबसे छोटा number है 12. तो 12 कितने time है हमारा 1 and 2 time है 12 के बाद 13, 1, 2 time आपका 13 है then 14 भी आपका 1, 2 and 3 time है 14 के बाद आपका 16 then 19. टोटल हमारी number कितने 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 number है हमारे चलिए हम इसे note book में करेंगे. सबसे पहले हम लिखेंगे arranging the data in ascending order. ascending order ascending order में जब हमने इसे arrange किया आभी मैंने आपको बता था सबसे पहले आएगा 12 then 12 12 था जो हमारा 2 time था 13 भी हमारा 2 time था 13 13 14 जो हमारा 3 time था हमें से 3 time लिखेंगे and then 16 and 19 1 2 3 4 5 6 7 8 9 हमारे 9 थी नमबर तो यहां पहले लिखोगे total number is equal to 9 अब हमें find out क्या करना था इसका हमें find out करना था mode and median तो सबसे पहले हम more find out करेंगे mode नी जो नमबर आपका ज्यादा बार आएगा तो 14 जो है आपका 3 time repeat हुआ है तो आप यहां लिखोगे mode is equal to 14 यह आपका first answer आगया second में हमें find out करना है median median के मैं आपके दोनों formula बताते हूं जैसे मैंने पहले भी question में बताया था median का मतलता है mid term यानि कि आपके number total 9 है यानि odd number है तो mid term आपकी कुन सी होगी 1 1 2 2 3 3 4 & 4 तो mid term आपकी है 14 तो आपका habit डाली जाए तो ज्यादा अच्छा है 9 plus 1 upon 2 10 upon 2 यानि कि 5th term तो 5 तो 5 तर्म आपके कुन सी है 1 2 3 4 & 5 तो आपका median और mode हमें यहीं पर पता चल गया now question number 5 this one is the last question of this exercise tell whether the statement is true or false आपने बताना है यहापको 4 statement दीगे यह true है या false है तो first statement है the mode is always one of the number in a data mode जो होता है वो हमेशा जो आपको number दिये जाते हैं डाटास में तो उसी में से होता है बिल्कुल उसी में से होता है तो आप यहापे लिकोगे true तो डाटा में नंबर होता है उनहीं में से रहता है यह बिल्कुल गलत है तो आप यहां लिखोगे फॉल्स क्योंकि मीन आपका अलग से भी कोई नंबर हो सकता है the median is always one of the number in a data median जो होता है जो डाटा में आपकी नंबर होता है उसी में से होता है बिल्कुल यहां पर ट्रू लिखोगे और लास्ट दा डाटा इस हैस मीन नाइन तो आपने क्या करना है इन सब को प्लस करना है और फिर उसको आपने डिवाइड करना है जितनी टोटल नंबर ह इसमें अगर आप ascending order में नहीं arrange करते हैं तो कोई दिकत नहीं है क्योंकि mean है आपको arrange कि bạn कैशे के लिए इसका मोड और सबसे ज़ादा आपको didn के लिए arrange के लिए डाटा है तो इसको बाइंस को एड कर देते हैं को चलिए हम यहाँ पर merge कर के देख लेते हैं इसको 6 प्लस 4 प्लस 3 प्लस 8 प्लस 9 then 12 13 प्लस 9 ठीक है अब टोटल नमबर हमारे कितने 1 2 3 4 5 6 7 8 है तो हम इसको 8 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर आप लिख लीजेगा मेन तो मेन आपका कितना आएगा इन सब को टोटल करोगे 64 इसको कट करोगे तो 8 आएगा आपका तो यहाँ पर मेन आपका 9 दिया गया तो यह आपका फॉल्स है एक बार फिट से देख लिजेगा फर्स जो है वह आपका ट्रू सेकिंड फॉल्स ट्रू एंड लास्ट इस फॉल्स इसी के साथ से एक्सरसाइस यह विडियो आपकी यहीं पर खात्म होती है